हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माइ चैनल आज मैं जा रहा हूं दुबई फ्रेम देखने के लिए एक्चुलिये मिराज तीसरा दिन है तुबाई के अन्दर आज हम जाएंगे पहले दुबै फ्रेम देखने उसके बाद हम ड्हाई बजे मेरिकल गार्डन जाएंगे Medical Garden के बाद मैं जाओंगा Global Village जो कि उसी के पास है और वहां हम इवनिंग में वही रहेंगे ये टूर बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है आप पूरी वीडियो ज़रू देखेगा क्योंकि इसके अंदर आपको मैं बहुत सारी नही नही चीज़े दिखाने वाला हूं अभी हम लोगों ने टैक्सी ले ली है और अभी हम जा रहे हैं दुबाई फ्रेम दोस्तों दुबाई फ्रेम पहुंच गया हूं मेरे पीछे देख ही सकते हैं वो है टिकेट काउंटर कितने चार्ज लगते हैं मैं वहाँ जा के बताता हूं आपको चले टिकेट मैंने ले ली है इंट्रिवी कर ली है और जो चार लोगों की पड़ी है टिकेट 210 दिरम की पर परसन बावन साड़े बावन दिरम पर परसन और मेरे पीछे का नसारा यह म्यूजिकल पाउंटें शो है दोस्तों यह है इंट्रेंस यह लेडिस के लिए जेंस के लिए हम लोग उदर से आएदे टिकेट लेते हुए और सामने यह सी गेट के फांटें शो चल रहा है पिंट्रिक कर ली हम लोगों ने अब हम जा रहे है ऊपर यह इंट्रेंस है यहाँ पर कर दो है कर दो है भूषीता देख ले नीचे बदेखए की देखिए माशें को डर लग रहा है नीचे देखते हुए क्योंकि ऐसा लग और गिरने ऐ हैं कि म मम्मी के देख रहा है मैं भी सब घो superhero और में भी थोड़ा थोड़ा देख रहा है अदो मिदर दीना प्लाइए प्लीज जब भी दुबई आएं तो दुबई फ्रेम ज़रूर आईएगा इसका व्यू बहुत खुबसूरत है इसके दोनों तरफ अगर मैं दिखाऊंगा आपको यह देखें दोस्तों यह है ओल्ड दुबई ओल्ड दुबई के बारे में थोड़ा सा मैं बता देता हूं तो दुबई दुबई देख सकते सामने बुझ खलीफा नीचे जो है यह है जबिल पार्क शोरी मैं आपको बताना बूल गया कि दुबई फ्रेम जो है वह जबिल पार्क एंदर तो यह नया दुबई जो कि अभी डवलप हो रहा है आगे की तरफ और यहां पे कुछ खाने के लिए भी है बहुत स्पेस है यहां पर इनफ है कुछ खाने का दिया गया यहां पर और आप एक चीज़ और बता दू यहां पर आपको ना जहां कि जितने भी शेक हुए है यह हैं अभी परजेंट में यह उनकी फोटो लगी हुई है यहां पर कि तो हालत खराब हो रखिया आज आज आजा आज आजा यह फांटन शो यहां पर हो रहा था था विए थोड़ देर पहले आपने वहां से इंट्री कर दी और बिलकुल इसके ठीक मैं इवी उपर हूं है माइगाड है कढ दिए? बड़िए अजी महांग सिटोडना आप दाल गाल प्लाद लाद अजयर डाल राल मपड़ी वाल ठाल राल जाल अभी हम लोग नीचे जा रहे हैं यहां का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा अगर आप आए प्लीज दुबाई फ्रेम ज़रूर आएगा यहां पे करीब करीब हम लोगों ने एक घंटे का टाइम स्पेंड किया है और इनफ है बहुत अप्छे-छे फोटो जिये थे और म मेरे ममी पापा बहुत खुछ है यहां पे आके है कि अ कि अ कि यह है दुबाई का फ्यूचर जो कि 2050 में होगा है तुबाई का फ्यूचर जो कि 2050 में होगा है अ स्थक्षा जो कि आप कि अ कि अ कि 20 मत बाहँ पूच कि अ कि अ एक बड़ियो रड़ाबन सेक्षाड़ ओयू है मुझे बाहर आगए हम लोग अभी अभी आपने देखा मेरी मम्मी पापा ना कितना इन जोएक है यहां पे और यह बहुत ही खुब्सूरत पार्क है बहुत अच्छा लग रहा है और जो यह पाउंटेंश हो है यह रेगलर चली रहा है तब से अब उपर गए थे तब भी और अभी लिए हुआ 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 है टेक्सी ले लिया है और अब हम जा रहे हूं होटल के और ममी पापा की दूसरी गाड़ी करती है टेक्सी और हम इससे जा रहे हुँ